नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पुष्पेंद्र सैनी और आप देख रहे हैं वाइब्रेंट कैरियर एकेडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर कंप्यूटर क्लासेस। कल हमने कंप्यूटर की फर्स्ट क्लास को हेल्ड किया था और आज अपनी कंप्यूटर की दूसरी क्लास है। कल की क्लास के अंदर हमने कंप्यूटर से कंप्यूटर के डेफिनेशन, कंप्यूटर के करेक्टरिस्टिक्स को देखा था। इसके साथ ही जो नेक्स्ट अपने कंप्यूटर के करेक्टरिस्टिक्स है उसके अंदर जो मेन मेजर पॉइंट्स हैं उन पॉइंट्स को हमने देखा था। आज हम नेक्स्ट पॉइंट लेकर के आए हैं और अपना नेक्स्ट पॉइंट क्या रहेगा यहाँ पर स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर का, यानी कि कंप्यूटर जो है वो किस तरीके से काम करता है, वो कंप्यूटर की सारे स्ट्रक्चर जो है वो किस तरीके से फुलफिल करते हैं एक प्रोसेस को, उस प्रोसेस को देखने के लिए हम लोग नया टॉपिक आज लेकर के आए हैं। यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस अपने से पूछे जाते हैं और अपने जो एक बेस तैयार करने का जो माध्यम होता है उस बेस तैयार करने में कंप्यूटर स्ट्रक्चर जो है वो हमारे किस तरीके से उपयोग में लिया जाता है वो अपन यहाँ पर देखेंगे। देखिए computer structure, structure of computer, ठीक है, यहाँ पर अपना टॉपिक रहेगा। इस कंप्यूटर स्ट्रक्चर में हम लोग इसका दूसरा नाम भी बोल सकते हैं और इसे कहा जाता है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कंप्यूटर। इसे क्या कहा जा सकता है? Organisation of computer, organisation of computer भी इसे कहा जा सकता है, ठीक है। तो कंप्यूटर को क्या कहा जा सकता है? स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर कहा जा सकता है या फिर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कंप्यूटर के नाम से भी अपन इसको जान सकते हैं। देखो इस पॉइंट के अंदर है क्या चीज, इस कंप्यूटर के अंदर सीधी सी बात है कि कंप्यूटर इनपुट लेने के बाद किस तरीके से प्रोसेस करता है और किस तरीके से उसका आउटपुट निकलता है, इस चीज को अपने को समझना है। सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं प्रोसेस को, कि प्रोसेस जो है वो किस तरीके से कंप्यूटर के अंदर फुलफिल होता है। कल हमने बात की थी कि कंप्यूटर में सबसे पहले क्या दिया जाता है भाई? इनपुट दिया जाता है। क्या दिया जाता है? इनपुट दिया जाता है। अब इनपुट जो है वो किस किस सहायता से दिया जाता है, यानी कहां से हम लोग इनपुट दे सकते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आज हम लोग यहां पर नोटिस करेंगे और वो है इनपुट डिवाइसेस। क्या है? इनपुट डिवाइसेस पहला पॉइंट अपना रहेगा। इनपुट डिवाइस अपन किसे कहते हैं? देखो कल हमने बात की थी इन, इनपुट की कि इनपुट किसे कहा जाता है। तो इनपुट किसे कहा जाता है? कंप्यूटर को दिए गए निर्देश क्या कहलाते हैं आपके? इनपुट कहलाते हैं। आज अपना दूसरा पॉइंट यहां पर आ जाता है कि इनपुट डिवाइसेस अपन किसको कहेंगे, ठीक है। तो डिवाइस का मतलब हो गया उपकरण। डिवाइस का मतलब क्या होता है? उपकरण। अब डिवाइस का मतलब हो गया उपकरण, तो इससे अपन क्या कहेंगे कि कंप्यूटर की वे डिवाइसेस, कंप्यूटर की वे डिवाइसेस जिनके द्वारा कंप्यूटर को निर्देश पहुंचाया जाता है, कंप्यूटर तक निर्देश पहुंचाया जाता है, वो डिवाइसेस आपकी क्या कहलाती हैं? इनपुट डिवाइसेस कहलाती हैं। जैसे देखो आपको पता होगा कि इसकी जो इनपुट डिवाइस है वो प्राइमरी इनपुट डिवाइस होती है कीबोर्ड।
प्राइमरी इनपुट डिवाइस कौन सी होती है? कीबोर्ड होती है। दूसरी अगर बात की जाए तो यहाँ पर होता है आपका माउस। क्या होता है? माउस होता है। जैसे आपका जॉयस्टिक है, क्या है? जॉयस्टिक्स है। इसके बाद में अगर बात की जाए तो स्कैनर है। क्या है भाई? स्कैनर है। अगर मैं बात करूं तो आपका टच पैड, ठीक है, टच पैड को चलाने के लिए जिस डिवाइस का उपयोग किया जाता है, जैसे ये डिवाइस है, ठीक है ना, इसको कहा जाता है स्टाइलस। क्या कहा जाता है? स्टाइलस कहा जाता है। इसी तरीके से आपका माइक्रोफोन, जैसे मान लीजिए कि आप तक अगर मेरी आवाज पहुंच रही है तो वो किससे पहुंच रही है? माइक्रोफोन से। ये जो मैंने लगा रखा है, ये क्या लगा रखा है? माइक्रोफोन लगा रखा है। और आपके पास में जो आवाज सुन रही है वो स्पीकर है, तो उससे तो रिजल्ट निकल रहा है, लेकिन मैं इस माइक्रोफोन से क्या कर रहा हूं, आवाज को कंप्यूटर के अंदर भेज रहा हूं। तो माइक्रोफोन, नाम सुना होगा आपने, mic, M I C, M I C, तो ये भी क्या है आपका इनपुट डिवाइस है। और भी कई सारी अपनी इनपुट डिवाइसेज है, जैसे ओ एम आर है, ओ सी आर है, बी सी आर है, एम आई सी आर है, वेब कैमरा है। कौन सा है? वेब कैमरा है। तो ये सारी जो डिवाइसेस हैं ये अपनी कौन सी डिवाइसेस कहलाती हैं? इनपुट डिवाइसेस कहलाती हैं। और इन इनपुट डिवाइसेस से हम लोग क्या कर सकते हैं? कंप्यूटर के अंदर इनपुट भेज सकते हैं, कंप्यूटर में इनपुट दे सकते हैं। ये अपनी क्या कहलाएंगी? इनपुट डिवाइसेस कहलाएंगी, ठीक है। तो ये सारी अपनी इनपुट डिवाइस है। अब इन इनपुट डिवाइस के माध्यम से अगर आप कोई भी निर्देश कंप्यूटर में भेजते हैं तो देखो वो जाता है आपका सीपीयू में। किस में जाता है? सीपीयू में जाता है। कल अपन ने बात की थी, एक जो डब्बा अपन देखते हैं जो मॉनिटर के पास में पड़ा रहता है, जिसको टेक्निकल लैंग्वेज के अंदर कैबिनेट कहा जाता है, जिसमें आपके कंप्यूटर के हार्डवेयर के कंपोनेंट लगे हुए रहते हैं, ठीक है। तो वो जो डब्बा है उस डब्बे के अंदर आपका एक सीपीयू लगा हुआ रहता है। क्या लगा हुआ रहता है? सीपीयू लगा हुआ रहता है, ठीक है। और ये जो सीपीयू है, इस सीपीयू के तीन भाग होते हैं। क्या होते हैं? तीन भाग होते हैं जिनसे आपकी प्रोसेसिंग होती है। यानी प्रोसेसिंग कहां पर होगी? यहां पर होगी। प्रोसेसिंग कहां पर होगी? इन तीनों भागों में प्रोसेसिंग होगी। सबसे पहले हमने इनपुट दिया, जैसे इनपुट के अंदर मान लीजिए इनपुट डिवाइस अपन ले लेते हैं कीबोर्ड। कौन सा ले लेते हैं? कीबोर्ड ले लेते हैं। ये मान लीजिए आपने कीबोर्ड ले लिया। कीबोर्ड के अंदर कई सारी कीज होंगी, कई सारे बटन होंगे ना, ठीक है। ये कई सारे इसके क्या हो गए? बटन हो गए, ठीक है। ये आपके, ये आपका कीबोर्ड बन गया। अब इससे मान लीजिए कि आपने टू प्रेस किया, या फिर मैं कहूं तो कि आपने इनपुट दिया two plus two, two plus two, ठीक है। ये टू प्लस टू सबसे पहले कहां पर जाएगा? सीपीयू के अंदर जाएगा। कहां पर जाएगा? सीपीयू के अंदर जाएगा। देखो सीपीयू को मैंने क्या कहा कि सीपीयू के तीन भाग होते हैं। सीपीयू के कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं। सबसे पहला होता है, यहां पर आपको देखने को मिलेगा मेमोरी। क्या मिलेगा? मेमोरी। और सीपीयू की जो मेमोरी होती है उसको किस नाम से जाना जाता है? रजिस्टर के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? रजिस्टर के नाम से जाना जाता है। देखो मेमोरी जो होती है ना वो दो प्रकार की होती है, एक तो आपकी परमानेंट मेमोरी होती है और एक आपकी क्या होती है, टेम्परेरी मेमोरी होती है। या फिर मैं कहूँ तो कि स्टोरेज जो यूनिट होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। या तो आप ऐसा स्टोरेज यूज करो जिसके अंदर आप टेम्परेरी रूप से डेटा को रखते हो, या फिर आप ऐसा स्टोरेज यूनिट यूज करो जिसमें आप डेटा को परमानेंट रूप से स्टोर कर सकते हो। तो मेमोरी दो प्रकार की होती है। अब यहां पर जिस मेमोरी का उपयोग किया जा रहा है ना, ये मेमोरी है सीपीयू की। तो देखो सीपीयू तब तक काम करता है जब तक कि इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिसिटी उसके अंदर रहती है। इलेक्ट्रिसिटी यानी पावर को जब भी हटा दिया जाता है तो इसमें से सारे डेटा क्या हो जाते हैं, लॉस्ट हो जाते हैं। ठीक है, देखना अब कि ये जो सीपीयू है, इस सीपीयू के हमने तीन भाग किए, तो ये जो रजिस्टर मेमोरी है ये किसकी हुई, सीपीयू की हुई। किसकी हुई, सीपीयू की। हमसे पूछा जाता है कि रजिस्टर जो है वो किसका भाग है, तो हमें क्या कहना पड़ता है, किसका जो रजिस्टर है वो किसका भाग है, सीपीयू का। किसकी मेमोरी है, सीपीयू की मेमोरी है। ठीक है ना। ये जो रजिस्टर है इसमें सबसे पहले डेटा जाएगा। देखो जैसे ही मैंने टू दबाया तो टू सबसे पहले यहां से निकलेगा कीबोर्ड से और सबसे पहले कहां पर जाएगा, रजिस्टर मेमोरी में जाएगा। ठीक है, अब रजिस्टर मेमोरी में जाने के बाद में मान लीजिए मैंने टू लिखा तो ये कैसी है, अर्थमेटिक इक्वेशन है ना। कंप्यूटर को आप अगर अर्थमेटिक इक्वेशन देते हैं, यदि आप कंप्यूटर को अर्थमेटिक इक्वेशन देते हैं या फिर आप लॉजिकल इक्वेशन देते हैं, कैसी इक्वेशन देते हैं, लॉजिकल इक्वेशन देते हैं, ठीक है ना, तो जो भी इक्वेशन आप देंगे उसका सॉल्यूशन कहां पर होगा, एएलयू के अंदर होगा। एएलयू का पूरा नाम क्या होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। अर्थमेटिक, ध्यान देना अर्थमेटिक है, अर्थमेटिकल नहीं है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, लॉजिकल भी नहीं है, logic unit, arithmetic logic unit इसका क्या होता है, पूरा नाम होता है एएलयू। काम क्या करता है कि कंप्यूटर में दिए गए किसी भी प्रकार की इक्वेशन, चाहे वो गणितीय हो यानी अंक गणितीय हो या फिर वो तार्किक हो, किसी भी प्रकार की इक्वेशन को सोल्व करने का काम किसका होता है, एएलयू का होता है। ठीक है, आपने सबसे पहले इनपुट दिया टू प्लस टू, सबसे पहले वो क्या होगा, टेम्परेरी रूप से स्टोर होगा। टेम्परेरी रूप से क्या होगा, स्टोर होगा। और स्टोर कहां पर हुआ, रजिस्टर मेमोरी के अंदर। रजिस्टर मेमोरी में स्टोर होने के बाद में इसको कहां पर भेज दिया गया, एएलयू के अंदर। किसमें भेज दिया गया, एएलयू में, क्योंकि टू प्लस टू आपने इक्वेशन दी है तो उसका सॉल्यूशन कहां पर होगा, एएलयू में होगा। एएलयू से डेटा वापस कहां पर चला जाता है, रजिस्टर मेमोरी में, और रजिस्टर मेमोरी से इसका क्या निकल जाता है, आउटपुट निकल जाता है। इसका क्या निकल जाता है भाई, आउटपुट निकल जाता है। आउटपुट क्यों निकल भाई, आउटपुट जो है वो रजिस्टर मेमोरी से क्यों निकलता है, क्योंकि डेटा को जब तक आप लोग सेव नहीं करेंगे, यूजर जब तक डेटा को सेव नहीं करेगा तो उसको टेम्परेरी स्टोरेज चाहिए।
और टेम्परेरी स्टोरेज के लिए रजिस्टर से डेटा क्या होते हैं, डायरेक्ट आउटपुट अपने को दिखाने के लिए यहाँ पर आउटपुट ये जो डेटा है वो यहाँ पर स्टोर मेमोरी में रहते हैं। तो डेटा को सबसे पहले अपन ने इनपुट करवाया, इनपुट करवाया तो इनपुट सबसे पहले गया रजिस्टर मेमोरी में, रजिस्टर मेमोरी से एएलयू में आया, एएलयू से वापस रजिस्टर मेमोरी में जाएगा और उसके बाद में इसका क्या निकलेगा, आउटपुट निकलेगा। तो हमारी जो प्रोसेस होती है जब भी डेटा कंप्यूटर के अंदर दिए जाते हैं तो वो इस मेथड के थ्रू दिए जाते हैं, ठीक है। यहां तक कंप्लीट है कि भाई इस तरीके से अपना प्रोसेस हो जाता है। नेक्स्ट अपना कौन सा बचता है, यहां पर सीयू बचता है कि सर ये जो है यहां से लेकर के यहां तक आउटपुट हो गया तो ये सीयू महाराज का क्या काम है फिर? तो सीयू का देखो क्या काम है। सीयू का सबसे पहले तो हमें जानना है कि इसका पूरा नाम क्या होता है, आप सभी को पता है। इसका पूरा नाम होता है कंट्रोल यूनिट। क्या होता है इसका पूरा नाम है? कंट्रोल यूनिट इसका पूरा नाम होता है, ठीक है। ये करता क्या है, इनपुट से लेकर, किससे लेकर के, इनपुट से लेकर के आउटपुट तक होने वाली प्रोसेस को कंट्रोल करता है। क्या करता है? इनपुट से लेकर के आउटपुट तक की होने वाली प्रोसेस को कंट्रोल करता है। अब यहां से देखो क्वेश्चन बनना स्टार्ट होंगे। क्या क्वेश्चन बनेगा कि अगर आपने कंप्यूटर के अंदर कोई भी निर्देश दिए और उस निर्देश का मीनिंगफुल रिजल्ट नहीं निकला तो उसका रेस्पॉन्सिबल यूनिट कौन सा होगा? रेस्पॉन्सिबल यूनिट कौन सा होगा? तो देखो जिम्मेदारी किसकी है, कंट्रोल यूनिट की है कि इनपुट से लेकर के आउटपुट तक की जो प्रोसेस है उसको फुलफिल होने में होने की जो जिम्मेदारी है वो सीयू को दी गई है, कंट्रोल यूनिट को दी गई है, ठीक है। तो अगर आपने कोई भी इनपुट दिया और उसका रिजल्ट नहीं निकला, सही रिजल्ट, मीनिंगफुल रिजल्ट नहीं निकल रहा है, तो उसका रिस्पॉन्सिबल यूनिट कौन होगा? सीयू होगा, ठीक है ना। तो इनपुट से लेकर आउटपुट तक की प्रोसेस को कंट्रोल करने का काम है इनपुट सॉरी कंट्रोल यूनिट का होता है, ठीक है ना। तो रिस्पॉन्सिबल यूनिट कौन होता है आपका? सीयू होता है। तो पहला क्वेश्चन अपने से पूछ लिया जाता है कि कंप्यूटर स्ट्रक्चर में या फिर कंप्यूटर में रिस्पॉन्सिबल यूनिट किसको कहा जाता है, तो कंट्रोल यूनिट को रिस्पॉन्सिबल यूनिट कहा जाता है। नेक्स्ट अगर अपनी बात की जाए तो देखो यहां पर CPO का पूरा नाम अगर अपने अपने से पूछे तो CPO का पूरा नाम क्या होता है? Central processing unit, central processing unit. तो एक तो अपने छोटे छोटे से क्वेश्चंस ये हो गए कि इसकी पूरी पूरी पूरा जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है, तो एएलयू का होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, सीयू का होता है कंट्रोल यूनिट और CPO का होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। तीनों अपनी क्या हो गई, इसकी पूरी पूरी फुल फॉर्म हो गई। इसके बाद में मान लीजिए क्वेश्चन पूछता है तो देखो इनपुट से रिलेटेड क्वेश्चंस अपने यहाँ पर देख लिए कि इनपुट से रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चन होते हैं। इनपुट डिवाइस जो होती है वो अपन अलग से पढ़ेंगे, सभी डिवाइसेस के बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, रजिस्टर मेमोरी से अपना क्वेश्चन पूछा जाता है।
कंप्यूटर की सबसे फास्ट मेमोरी कौन सी होती है? मेमोरी में कई सारे नाम आप सुनते हैं, रैम सुनते हैं, रोम सुनते हैं, hard disk, CD, DVD, BRD, ठीक है। तो इसी तरीके से इसी में नाम आता है आपका, जैसे मान लीजिए कैश मेमोरी नाम आता है, वर्चुअल मेमोरी नाम आता है, रजिस्टर मेमोरी नाम आता है। तो कौन सी मेमोरी ऐसी मेमोरी है जो सबसे फास्ट मेमोरी है? तो देखो सीपीयू जो होता है इसकी कौन सी मेमोरी है? Register memory. और सीपीयू आपको पता है हर्ट्ज पर काम करता है, यानी प्रोसेसर होता है, प्रोसेसर किस पे काम करता है? हर्ट्ज पर काम करता है, ठीक है ना। हर्ट्ज जो होता है इसकी काफी सारे, काफी ज्यादा क्या होती है, इसकी स्पीड होती है, ठीक है ना। ये स्पीड क्या है, काफी ज्यादा है। तो रजिस्टर मेमोरी जो है वो कंप्यूटर की सबसे फास्ट मेमोरी है। अगर हमसे क्वेश्चन पूछा जाए, आपके दिमाग में आ रहा होगा कैश मेमोरी, कई सारी बुक्स के अंदर लिखा हुआ रहता है कैश मेमोरी कंप्यूटर की सबसे फास्ट मेमोरी होती है, नहीं होती है, नहीं। कौन सी मेमोरी सबसे फास्ट मेमोरी होती है? रजिस्टर मेमोरी सबसे फास्ट मेमोरी होती है। तो कंप्यूटर की सबसे फास्ट मेमोरी कौन सी होगी? Register memory. कंप्यूटर की सबसे छोटी मेमोरी कौन सी होती है? कंप्यूटर की सबसे छोटी मेमोरी कौन सी होती है? तो रजिस्टर मेमोरी क्या होती है? सबसे छोटी मेमोरी होती है। तो रजिस्टर से अपने दो क्वेश्चन बन गए कि भाई रजिस्टर मेमोरी होती है वो कैसी होती है? सबसे फास्ट मेमोरी होती है। दूसरा क्वेश्चन क्या बन गया कि रजिस्टर मेमोरी जो है वो क्या होती है? सबसे छोटी मेमोरी कहा जाता है इसको। क्या कहा जाता है? इसको सबसे छोटा मेमोरी कहा जाता है। तो अपना स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर से रिलेटेड ये सारे क्वेश्चंस अपने से पूछे जाते हैं, जिन, जिनमें छोटे छोटे से अपने क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सीपीयू अपने को दे रखा है, ठीक है। अपने को अगर मान लीजिए यहाँ पर दे दे कि प्रोसेसर, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है यहाँ पर कि प्रोसेसर जो है वो हार्डवेयर है या फिर सॉफ्टवेयर है? हार्डवेयर है या फिर क्या है, सॉफ्टवेयर है। देखो आजकल के जो पेपर का लेवल है ना, वो लेवल कुछ इस तरीके से है कि आपको जनरल नॉलेज ज्यादा पूछा जाता है, आपको कंप्यूटर का नॉलेज कितना है, आपको सब्जेक्ट का नॉलेज कितना है, वो नॉलेज ज्यादा पूछा जाता है। आपसे डायरेक्टली पूछ लिया, आपने पढ़ लिया प्रोसेसर प्रोसेसर प्रोसेस करने के काम में आता है, प्रोसेस करने के काम में आता है, लेकिन एक्चुअल में होता क्या है प्रोसेसर ये हमने नहीं जाना। तो प्रोसेसर जो होता है ना वो कंप्यूटर का सबसे महँगा एक चिप होता है जो मदरबोर्ड के ऊपर लगाया जाता है, सबसे महँगा चिप, ठीक है ना, जो मदरबोर्ड के ऊपर लगाया जाता है। अब इसको मदरबोर्ड पर लगाया जाता है, इसका मतलब क्या हो गया, फिजिकल रूप से आप टच करेंगे। अब फिजिकल रूप से टच करेंगे, इसका मतलब क्या है कि ये हार्डवेयर का कंपोनेंट है। क्या है? हार्डवेयर कंपोनेंट है। तो कंप्यूटर का हार्डवेयर कंपोनेंट कौन सा होता है आपका? प्रोसेसर आपका हार्डवेयर कंपोनेंट है। तो आपका ये जो पॉइंट है ये कौन सा हो गया आपका स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर का पॉइंट हो गया। इससे अपने इस तरीके से क्वेश्चन से पूछे जाते हैं। ये सारे छोटे छोटे से क्वेश्चन जो है ना इनको नोट करते रहना, ठीक है, कि रजिस्टर मेमोरी कौन सी होती है, ठीक है। तो रजिस्टर मेमोरी प्रोसेसर की अपनी सीपीयू की मेमोरी है जो सबसे फास्ट मेमोरी है, सबसे छोटी मेमोरी है।
एएलयू का पूरा नाम क्या होता है? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। काम क्या होता है? किसी भी प्रकार की अंक गणितीय एवं तार्किक गणनाओं को करने के लिए एएलयू का यूज किया जाता है। सीयू किसको कहा जाता है? कंट्रोल यूनिट, ठीक है। कंट्रोल यूनिट का काम क्या होता है? इनपुट से लेकर के आउटपुट तक की प्रोसेस को नियंत्रण करने का काम, कंट्रोल करने का काम, रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है इनपुट से लेकर के आउटपुट तक की प्रोसेस की, वो किसकी होती है? आपकी सीयू की होती है। ये जो तीनों पॉइंट होते हैं, रजिस्टर, एएलयू और सीयू, ये किसके भाग होते हैं? तो सीपीयू के भाग होते हैं। सीपीयू का पूरा नाम क्या होता है? तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इसका पूरा नाम होता है, ठीक है। तो ये आपका एक आज का फर्स्ट जो है टॉपिक हो गया। इसके बाद में नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट टॉपिक के अंदर अपना आता है और वो अपन देखते हैं। हमने स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर देखा, अब नेक्स्ट अपन देखते हैं अपना नया टॉपिक और वो अपना है history of computer. History of computer का अपना नया टॉपिक रहेगा भाई। हमने स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर को कंप्लीट कर लिया कि कंप्यूटर किस तरीके से काम करता है, तो वो सारी चीज़ें हमने देखी कि कंप्यूटर किस तरीके से काम करेगा। अब अपना जो नेक्स्ट पॉइंट है वो कौन सा रहेगा? हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर का रहेगा। देखो कंप्यूटर की हिस्ट्री से क्या होता है कि कंप्यूटर की हिस्ट्री में काफ़ी सारे क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं कि कौन सा कंप्यूटर कब आया, कौन से कंप्यूटर का क्या नाम है, कौन से कंप्यूटर को किसने बनाया है, वो सारी चीज़ें जो है वो हम लोग कहाँ पर देखेंगे? हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर के अंदर देखेंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले अगर कंप्यूटर की शुरुआत मानी जाती है तो कंप्यूटर की शुरुआत जो है वो कहाँ से होती है, ये सारा हम लोग यहाँ से देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले अगर बात करें तो 5000 ईस्वी पूर्व, 5000 ईस्वी पूर्व की अगर बात करें तो 5000 ईस्वी पूर्व हमारा सबसे पहला, विश्व का सबसे पहला जो कंप्यूटर आया था उसका नाम है अबेकस। क्या नाम है उसका? अबेकस नाम है। यानी हमसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि विश्व का पहला कंप्यूटर कौन सा है, तो देखो कंप्यूटर कौन सा है अपना? अबेकस। मैं लिख दे रहा हूं यहां पर, विश्व का प्रथम कंप्यूटर, विश्व का प्रथम कंप्यूटर कौन सा है अपना? अबेकस है, ठीक है भाई। कंप्यूटर से सीधा सा मतलब क्या होता है? देखो कंप्यूटर का मतलब क्या है, सबसे पहले तो ये समझना। कंप्यूटर का मतलब होता है कि ऐसी मशीन जिससे गणना की जा सके, यानी कैलकुलेशन के लिए। किसके लिए? कैलकुलेशन के लिए उपयोग में आने वाली जो मशीन है ना, उस मशीन को हम लोग क्या कहते हैं? कंप्यूटर कहते हैं। आज का जो कंप्यूटर हम लोग देख रहे हैं केवल वैसा ही जो है वो अपना कंप्यूटर नहीं होता है। यूं नहीं है कि आज हम लोग जो कंप्यूटर देख रहे हैं ऐसा ही कंप्यूटर पहले भी हुआ करता था, नहीं। कोई भी जो मशीन होती है वो धीरे धीरे डेवलप हो करके और उसके बाद में क्या करती है, अपना नया रूप लेती है, ठीक है ना। तो धीरे धीरे इस IT के अंदर क्या होते जाते हैं, इन्वेंशन होते जाते हैं, नई नई चीजें आती जाती है, अपग्रेड होते रहते हैं और उसके बाद में हमारे सामने कंप्यूटर्स आते जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कंप्यूटर की अगर बात की जाए तो विश्व का प्रथम कंप्यूटर जो है वो कौन सा है अपना? अबेकस है। अबेकस होता क्या है? देखो अबेकस जो है ना, ये किसी भी इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला कंप्यूटर नहीं था।
ऐसा नहीं है कि आज का कंप्यूटर जो चलता है, इलेक्ट्रिसिटी से जो चलता है, उसी तरीके से हमारा ये कंप्यूटर चलता था, नहीं। ये जो अबेकस है ये क्या था, एक लकड़ी की फ्रेम के अंदर कुछ बनाया हुआ था जिससे हम लोग क्या करते थे, गणनाएं करते थे। जैसे मान लीजिए ये एक लकड़ी की फ्रेम थी, ठीक है ना, और इसको कहा जाता है आइबेरिया की लकड़ी की फ्रेम, आइबेरिया से निर्मित, आइबेरिया से निर्मित एक यहां पर ये मशीन थी, यानी कि ये एक फ्रेम थी। इस तरीके से ये एक क्या थी, फ्रेम थी, और इस फ्रेम के अंदर आपके वायर्स पिरोए हुए थे। क्या पिरोए हुए थे? वायर्स पिरोए हुए थे। इस तरीके से यहां पर मान लीजिए कि ये वायर्स है, ठीक है, इन वायर्स के अंदर जो है वो मोती पिरोए हुए रहते थे। क्या पिरोए हुए रहते थे? मोती पिरोए हुए रहते थे। इस तरीके से मान लीजिए हमने क्या पिरो दिए इसमें, मोती पिरो दिए, ठीक है। अब जो मोती हैं इनको ऊपर नीचे करके हम लोग क्या करते थे, एडिशन और सब्सट्रैक्ट, एडिशन और सब्सट्रैक्ट करते थे यहां से, ठीक है। देखो आजकल भी अबेकस चलता है, कई कैलकुलेशन आपने देखी होगी कि जो छोटे बच्चे होते हैं ना उनको कैलकुलेशन सिखाने के लिए अबेकस का उपयोग आज भी किया जाता है, ठीक है। बड़ी बड़ी कैलकुलेशन जो होती हैं उनको जैसे सेकंड के अंदर अगर कोई भी बच्चा करता है तो उसको सिखाने के लिए वो कैलकुलेशन किस तरीके से की जाती है उसके लिए अबेकस का आज भी उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। ये इस तरीके से एक मशीन होती थी जिसमें मोतियों को ऊपर नीचे करके और हम लोग प्लस और माइनस कर सकते थे। क्या करते थे हम लोग? प्लस और माइनस करके और गणनाएं करते थे। ये एक इस तरीके का मशीन था जिसको हमने क्या कहा, विश्व का पहला कंप्यूटर कहा, क्योंकि कंप्यूटर क्या है, एक गणक यंत्र ही तो है ना, गणना करने के लिए जिसका उपयोग किया जाता है, जिस मशीन का उपयोग किया जाता है वो अपनी क्या है, कंप्यूटर है। तो ये अपना अबेकस कंप्यूटर हुआ करता था। दूसरा क्वेश्चन अगर इससे पूछा जाए तो देखो इसके इन्वेंटर कौन थे, इसके इन्वेंटर कौन थे? तो चाइना के हमारे एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम है ली काई चेन। क्या नाम है? ली काई चेन। कहाँ के थे ये? चाइना के। कहाँ के थे? चाइना के वैज्ञानिक थे जिनका नाम क्या है, ली काई चेन है। इन्होंने अबेकस को बनाया था। इसके बाद में अगर पूछा जाए कि भाई इसका यूज क्या है, अबेकस का यूज किस लिए करते हैं, तो फॉर कैलकुलेशन, यानी कि गणना करने के लिए। किसके लिए? गणना करने के लिए। गणना करने के लिए अबेकस का उपयोग किया जाता था, ठीक है। ये तीन चीजें अपने को याद रखनी है कि विश्व का पहला कंप्यूटर कौन सा है, अबेकस है, ठीक है ना। और इस, इसको किसने बनाया है, तो ली काई चेन ने बनाया है। ली काई चेन कहाँ के थे, तो चाइना के अपने ली काई चेन थे। यूज किस लिए किया जाता है, तो फॉर कैलकुलेशन के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो विश्व का पहला कंप्यूटर अपना हो गया। हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर के अंदर पहला कंप्यूटर अपना कौन सा आता है, अपना अबेकस आता है। इसके बाद में आप, अगर अपन नेक्स्ट कंप्यूटर्स की बात करें जो हमारे आज के कंप्यूटर को बनाने में बहुत ही अहम भागीदारी निभाई है इन कंप्यूटर्स ने। उन कंप्यूटर्स की अगर बात करें तो देखो, अपन डायरेक्ट चलते हैं सिक्सटीन फोर्टी टू के अंदर, सोलह सौ बयालीस के अंदर। सोलह सौ बयालीस के अंदर एक कंप्यूटर बनाया गया जिसका नाम है नेपियर बोन। क्या नाम है? नेपियर बोन। नेपियर बोन सोलह सौ सत्रह में, सॉरी, सोलह सौ सत्रह के अंदर हमारा एक इन्वेंशन हुआ जिसका नाम क्या है? नेपियर बोन नामक मशीन। सोलह सौ सत्रह में नेपियर बोन नामक मशीन को बनाया गया। इन्वेंटर कौन है इसके? इसके इन्वेंटर है स्कोटिक मैथमेटिशियन, यानी कि स्कॉटलैंड के ये थे और इनका नाम है जॉन नेपियर। क्या नाम है? जॉन नेपियर नाम है, जिन्होंने अपने नाम पर ही क्या बना दी, ये मशीन बनाई थी। किस लिए बनाई? तो स्पीडली कैलकुलेशन के लिए। किसके लिए बनाई? स्पीडली कैलकुलेशन के लिए। देखो कैलकुलेशन जो है वो अबेकस से भी की जा रही थी, लेकिन और भी ज्यादा स्पीड से अगर अपने को कैलकुलेशन करवानी है तो वो किससे करवा सकते थे? अपन नेपियर बोन नामक मशीन से करवा सकते थे। तो सबसे पहले अपने को याद रखना है अबेकस, और उसके बाद में सोलह सौ सत्रह के अंदर कौन सी मशीन बनी है? अपनी नेपियर बोन नामक मशीन बनी है। अब अपन चलते हैं नाइन, अ, सिक्सटीन फोर्टी टू के अंदर। सिक्सटीन फोर्टी टू यानी सोलह सौ बयालीस के अंदर एक मशीन बनाई गई जिसका नाम है पास्कलाइन मशीन। जिसका नाम क्या है? पास्कलाइन मशीन नाम है। किसने बनाया? इन्वेंटर कौन है इसके और किस लिए बनाया, इसकी चर्चा करेंगे। देखो आपने नाम सुना होगा ब्लेज पास्कल का। किसका नाम सुना होगा? ब्लेज पास्कल का आपने नाम सुना होगा। ये फ्रांस के थे। कहाँ के थे? फ्रांस के मैथमेटिशियन थे जिन्होंने अपना एक मशीन बनाया और इस मशीन का नाम क्या रखा? पास्कलाइन मशीन नाम रखा। सोलह सौ बयालीस के अंदर इसको बनाया गया था। इसका उपयोग क्या है कि आठ अंकों तक की चल संख्याओं को, आठ अंकों तक की चल संख्याओं को एडिशन या फिर सब्सट्रैक्ट करने के लिए इसका उपयोग किया गया। ठीक है ना। देखो क्या दे रखा है, eight digit floating numbers addition and subtraction के लिए किसका यूज किया जाता है? अपना फ्लोट पास्कलाइन मशीन का उपयोग किया जाता है। आठ अंकों तक की चर वैल्यूज को अगर आप घटाना चाहते हैं या फिर एडिशन करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारी कौन सी मशीन बनी? पास्कलाइन मशीन बनी। और इसके वैज्ञानिक का क्या नाम है हमारा? ब्लेज पास्कल इसका नाम है। धीरे धीरे और इन्वेंशन होते होते गए और इन्वेंशन में हमारा यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो कंप्यूटर आता है वो कौन सा है? अठारह सौ बाईस। कौन सा है? अठारह सौ बाईस में जो इन्वेंशन हुआ है वो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है। यहां पर आप देखना कि यहाँ अठारह सौ इक्कीस भी आ सकता है, यानी अगर डेट पूछी जाए तो अठारह सौ इक्कीस या फिर अठारह सौ बाईस के अंदर हमारी एक मशीन बनी, इन्वेंशन यानी कि मशीन बनी, आविष्कार जो हुआ, और वो आविष्कार है डिफरेंस इंजन का। क्या आविष्कार है? डिफरेंस इंजन। यानी अठारह सौ इक्कीस बाईस के अंदर एक मशीन बनाई गई जिसका नाम क्या है? डिफरेंस इंजन है। और इसको बनाने वाले जो आविष्कारक है इनका नाम तो हमने सुन ही रखा है, ठीक है ना। इसका नाम है चार्ल्स बेबेज। क्या नाम है?
चार्ल्स बेबेज इनका नाम है। यूज किस लिए किए जाते थे? देखो ये जो मशीन थी ना, ये भाप के ऊपर चलती थी। किसके ऊपर चलती थी? भाप। तो हमसे क्वेश्चन किया जा सकता है कि भाप द्वारा चलित मशीन कौन सी थी, ठीक है ना। तो भाप से चलने वाली मशीन जो है वो कौन सी है? डिफरेंस इंजन है। Operated by machine language. Machine language का मतलब क्या हो गया? बाइनरी लैंग्वेज, यानी जीरो और वन के ऊपर क्या करती थी ये मशीन? काम करती थी। जीरो और वन के ऊपर काम करती थी। डिफरेंस इंजन में सबसे पहले प्रोग्राम डाला गया, यानी सबसे पहला प्रोग्राम जो है वो कौन से मशीन के अंदर डाला गया है? डिफरेंस इंजन के अंदर डाला गया है, ठीक है ना। यानी प्रोग्राम्स को हम लोग क्या कर सकते हैं? स्टोर कर सकते हैं, और प्रोग्राम के मुद्रण में भी ये मशीन क्या थी? सफिशियंट थी, यानी कि हम लोग क्या कर सकते थे? प्रोग्राम को प्रिंट भी कर सकते थे। प्रोग्राम को क्या किया जा सकता था? प्रिंट भी इस मशीन से किया जा सकता था, ठीक है ना। अब देखो ये जो अपने चार्ल्स बेबेज हैं, चार्ल्स बेबेज से आपको कुछ ध्यान में आ रहा होगा कि चार्ल्स बेबेज जो है, इनको कहीं और भी सुना है हमने कि चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पिता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पिता, यानी father of computer, father of computer इसे कहा जाता है। क्यों कहा जाता है इस बात को अपन देखते हैं। देखो जिस प्रयोजन के लिए डिफरेंस इंजन को बनाया गया था, ठीक है ना, उस प्रयोजन को कंप्लीट करते हुए चार्ल्स बेबेज ने एक मशीन और बनाई 1833 में, जिसका नाम है एनालिटिकल इंजन। क्या नाम है इसका? एनालिटिकल इंजन नाम है। देखो 1833 के अंदर एक मशीन बनी जिसका नाम क्या है? एनालिटिकल इंजन है। किसने बनाई है? चार्ल्स बेबेज ने बनाई है। किसने बनाई है? चार्ल्स बेबेज ने बनाई है। अब यहां से एक स्टोरी जो है वो स्टार्ट होती है। यहां से कंप्यूटर का पिता जो है वो चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? देखो वो इसलिए कहा जाता है क्योंकि एनालिटिकल इंजन जो है इसको माना गया है वर्तमान कंप्यूटर की आधारशिला। वर्तमान कंप्यूटर की आधारशिला। तो देखो क्वेश्चन यहां से पूछा जा सकता है कि वर्तमान कंप्यूटर की आधारशिला किसे कहा जाता है? वर्तमान कंप्यूटर की आधारशिला किसे कहा जाता है? ठीक है, तो वर्तमान कंप्यूटर की आधारशिला कहा जाता है एनालिटिकल इंजन को। और ये वर्तमान यानी प्रेजेंट में हम लोग जिस कंप्यूटर का उपयोग कर रहे हैं उस कंप्यूटर की आधारशिला किसको बनाया गया है? एनालिटिकल इंजन को बनाया गया है। अब दूसरी बात यहां पर ये आती है कि देखो इसको जब हमने आधारशिला बना दिया आज के कंप्यूटर का, इसका मतलब है कि कंप्यूटर की शुरुआत अगर हम लोग माने, आज का जो बेस हम लोग माने वो कहां से मान सकते हैं? एनालिटिकल इंजन से मान सकते हैं। अब एनालिटिकल इंजन अगर इसका बेस है तो इसको बनाने वाला ही क्या होगा? कंप्यूटर का पिता होगा। तो एनालिटिकल इंजन को किसने बनाया? चार्ल्स बेबेज ने बनाया। इसलिए Charles Babbage is called father of computer, यानी चार्ल्स बेबेज को क्या कहा जाता है? कंप्यूटर का पिता, कंप्यूटर का पितामह है या फिर कंप्यूटर का जनक इसे कहा जाता है।
It is a sophisticated model of difference engine, यानी ये जो एनालिटिकल इंजन है ये डिफरेंस इंजन का ही परिष्कृत रूप है। क्या है? डिफरेंस इंजन का ही परिष्कृत रूप है। कई बार ये नहीं होता क्या, हम लोग जो फोन लेकर के आते हैं तो वो फोन हम लोग लेकर के आए, जैसे गाड़ी अपन देखें तो गाड़ी आती है, मान लीजिए स्कॉर्पियो है, तो स्कॉर्पियो के अंदर ही क्या होता है, धीरे धीरे दूसरे अपने जो अपग्रेडेड वर्जन आते रहते हैं, ठीक है, जैसे एस टेन है, एस इलेवन आ गया, इसके बाद में कोई और मॉडल आएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से जो एनालिटिकल इंजन है वो डिफरेंस इंजन का ही क्या था, परिष्कृत रूप था। क्या था? परिष्कृत रूप था, डिफरेंस इंजन का परिष्कृत रूप। तो हमें पूछा जा सकता है कि निम्न में से डिफरेंस इंजन का परिष्कृत रूप कौन सा मशीन है, तो हमें क्या कहना है, एनालिटिकल इंजन है। क्या कहना है? एनालिटिकल इंजन है। क्लियर है? ठीक है। इसके बाद में अगर मैं बात करूं तो अठारह के अंदर एक इन्वेंशन हुआ जिसका नाम है पंच कार्ड टेबुलेटिंग मशीन, जिसका नाम क्या है, पंच कार्ड टेबुलेटिंग मशीन है। ये जो पंच कार्ड है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। देखना कैसे कि सबसे पहले अगर अपन जैसे देखिए अपन पढ़ेंगे जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, तो जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के अंदर हमारी आएगी फर्स्ट जनरेशन, 1942 से लेकर के 1955 तक हमारी फर्स्ट जनरेशन होती है, कंप्यूटर की जनरेशन होती है। उसमें डेटा को स्टोर करने के लिए हमने पंच कार्ड का उपयोग किया था। किसका उपयोग किया था? पंच कार्ड का उपयोग किया था। तो पंच कार्ड का उपयोग किस लिए किया जाता है, या फिर मैं कहूं तो कि पंच कार्ड टेबुलेटिंग मशीन का उपयोग किस लिए किया जाता है, तो किस लिए किया जाता है? डेटा को स्टोर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। किस लिए किया जाता है? डेटा को स्टोर करने के लिए पंच कार्ड का उपयोग किया जाता है। कब बना है? अठारह सौ सत्तासी के अंदर बना है, या फिर मैं कहूं तो कि 1890 के दशक के अंदर इसको बनाया गया था। बात क्लियर है? किसने बनाया? तो देखो इसको बनाने वाला है हरमन होलेरिथ। कौन है? हरमन होलेरिथ। पंच कार्ड को किसने बनाया है? हरमन होलेरिथ के द्वारा पंच कार्ड को बनाया गया है। हरमन होलेरिथ के द्वारा पंच कार्ड को बनाया गया है। अब देखो हरमन होलेरिथ के द्वारा बनाए जाने के कारण इसे होलेरिथ कार्ड या फिर आईबीएम कार्ड के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? होलेरिथ कार्ड, होलेरिथ कार्ड या फिर आईबीएम। आईबीएम नाम सुना होगा आपने, आईबीएम मशीन का या फिर आईबीएम कंपनी का। आईबीएम का मतलब होता है international business machine, international business machine. IBM card के नाम से भी इसे क्या किया जाता है, पहचाना जाता है। पंच कार्ड, पंच कार्ड का आविष्कार अठारह सौ सत्तासी में या फिर 1890 के दशक में हम लोग कह सकते हैं। प्लस दूसरी बात ये कि पंच कार्ड जो है इसका उपयोग डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है, डेटा को स्टोर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है।
डेटा को स्टोर करने के साथ ही दूसरा अपना आता है कि इन्वेंशन किसने किया, यानी इन्वेंटर कौन है, तो हरमन होलेरिथ इसके क्या है, इन्वेंटर है। अब हरमन होलेरिथ ने पंच कार्ड को बनाया है तो पंच कार्ड को हम लोग होलेरिथ कार्ड या फिर आईबीएम कार्ड के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है। इसके बाद अगर बात की जाए कि ये जो पंच कार्ड है, पंच कार्ड टेबुलेटिंग मशीन है, इसका सर्वप्रथम उपयोग कब किया गया था, तो 1890 की यूएसए की जनगणना के लिए हमारा ये जो पंच कार्ड है इसका उपयोग किया गया था। यानी यूएसए में जो आपकी जनगणना हुई थी, first use of punch card is use for census of USA. ठीक है, यूएसए की जो जनगणना हुई थी 1890 की, उस उसकी जनगणना किससे की गई, पंच कार्ड से की गई। अगर हमसे पूछा जाए कि पंच कार्ड का वर्तमान में किस लिए यूज किया जाता है, देखो सबसे पहले इसका उपयोग किया गया अमेरिका की जनगणना के लिए, दूसरी बार इसका उपयोग किया गया जो हमारे फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर बने थे उसमें डेटा स्टोर करने के लिए। और अगर हमसे पूछे कि वर्तमान में इसका क्या यूज है, तो देखो वोटिंग जो अपनी मशीन होती है, आजकल हम लोग जो मतदान करते हैं वोटिंग मशीन से, उसमें जो वोट हम लोग डालते हैं उन वोट्स को काउंट करने के लिए या फिर स्टोर करने के लिए किसका यूज किया जाता है, पंच कार्ड का यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है आपका, पंच कार्ड का उपयोग किया जाता है। ठीक है, यहां पर दे रखा है कि punch card is also called Hollerith card और आईबीएम कार्ड, होलेरिथ कार्ड और आईबीएम कार्ड के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो ये मशीन हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है, काफी सारे क्वेश्चंस जो है वो एग्जामिनेशन के अंदर इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि नेक्स्ट अपने कौन कौन से कंप्यूटर्स हैं जो हमारे आज के कंप्यूटर्स में भागीदारी निभा रहे हैं या फिर बहुत ही इंपॉर्टेंट कंप्यूटर अपने टाइम पर रहे थे। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो देखिए इससे पहले एक नोट है, ठीक है ना, इससे पहले एक नोट है, एक देखो नाम आता है हमारे सामने फादर ऑफ कंप्यूटर। हम लोगों ने कहा कि फादर ऑफ कंप्यूटर है वो किसको कहा गया, चार्ल्स बेबेज को कहा गया। लेकिन अगर हमसे कोई कह दे कि मदर ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है, मदर ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है, तो हमें क्या कहना है, तो हमें क्या कहना है, देखो मदर ऑफ कंप्यूटर जो है वो lady Lovelace Ada Augusta, lady Lovelace Ada Augusta को क्या कहा जाता है, मदर ऑफ कंप्यूटर। यानी कंप्यूटर की माता कौन है, लेडी लवलेस एडा अगस्टा। ये एक वुमन है, ठीक है ना, जो क्या है कंप्यूटर की माता के नाम से जानी जाती है। दूसरी बात ये कि बाइनरी संख्या प्रणाली जो है, बाइनरी नंबर सिस्टम जो है, भाई हमने कल भी बात की थी कि बाइनरी नंबर का मतलब क्या होता है, कंप्यूटर जो है वो बाइनरी नंबर समझता है। बाइनरी नंबर का मतलब है जीरो और वन, जिसका बेस कितना होता है, टू होता है। कंप्यूटर आज भी केवल एक ही भाषा समझता है और वो भाषा कौन सी है, आपकी बाइनरी लैंग्वेज है, ठीक है। तो बाइनरी संख्या प्रणाली जो है इसका श्रेय जो है वो किसे दिया जाता है, बाइनरी नंबर सिस्टम का श्रेय जो है वो भी किसे दिया जाता है, लेडी लवलेस एडा अगस्टा को दिया जाता है। इसके साथ ही विश्व का पहला प्रोग्रामर का अगर आ, कहा जाए कि किसे कहा जाता है तो वो भी किसे कहा जाता है? लेडी एडा अगस्टा को ही first programmer in the world कहा जाता है। ठीक है, Lady Lovelace Ada Augusta is also called mother of computer and Lady Ada Augusta is the first programmer in the world. यानी कि प्रोग्रामर अगर देखा जाए तो विश्व का पहला प्रोग्रामर कौन है? तो ये जो लेडी है ये क्या है, विश्व की पहली प्रोग्रामर के नाम से अपने जाने जाती है। क्लियर है? इस बात को जो है अपने को गांठ बांध लेनी है, याद रखना है कि लेडी लवलेस एडा अगस्टा कौन है। ठीक है, तीन चीजें हो गई इसमें, मदर ऑफ कंप्यूटर है, बाइनरी नंबर सिस्टम का श्रेय भी इन्हें दिया जाता है, और जो आपके प्रोग्रामर्स हैं उन प्रोग्रामर्स में जो सर्वप्रथम प्रोग्रामर बनी थी वो कौन है, अपनी लेडी लवलेस एडा अगस्टा है। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं नेक्स्ट कंप्यूटर का, जिसको एबीसी कंप्यूटर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एबीसी कंप्यूटर कहा जाता है। 1939 के अंदर ये बनाया गया था, 1939 के अंदर बनाया गया था the Eatons of Berry computer. The Eatons of Berry computer जिसे किस नाम से जाना जाता है? एबीसी कंप्यूटर के नाम से जाना जाता है। डेवलप किसने किया इसको? Doctor John Eatons of Clipboard Berry, यानी इसका खुद का नाम जो है वही क्या है, इसका कंप्यूटर का नाम है। Doctor Johns Eatons of Clipboard Berry इसका क्या है, इन्वेंटर है। यूज किस लिए करते थे, ठीक है ना, यानी ये जो कंप्यूटर था ना ये पहला डिजिटल कंप्यूटर बना। ठीक है, वर्ल्ड की लिस्ट के अंदर फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। अगर डिजिटल कंप्यूटर की बात की जाए, यानी जैसे अपन आजकल के कंप्यूटर्स का जो यूज करते हैं वो अपना डिजिटल कंप्यूटर है जिसको माइक्रो कंप्यूटर कहा जाता है। तो फर्स्ट डिजिटल कंप्यूटर जो है वो कौन सा है, तो एबीसी कंप्यूटर यानी एटन्स ऑफ बेरी कंप्यूटर जो है वो क्या है, अपना फर्स्ट डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। फर्स्ट डिजिटल, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है अपना, एटन्स ऑफ बेरी कंप्यूटर है। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो देखिए 1944, 1944 the mark first computer कौन सा है, द मार्क फर्स्ट कंप्यूटर। तो मार्क फर्स्ट कंप्यूटर जो है ये क्या है, वर्ल्ड लिस्ट के अंदर first fully automatic calculating machine है। यानी अगर कहा जाए कि विश्व की पहली फुल्ली ऑटोमेटिक कैलकुलेटिंग मशीन कौन सी है तो वो कौन सी है, अपनी मार्क फर्स्ट है। कई बार देखिए क्लास के अंदर ऐसा होता है कि जब भी पूछा जाता है कि आ, पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा है या फिर पहले की बात आ जाती है ना, तो वहां पर बच्चे कई बार आंसर देते हैं कि सर मार्क फर्स्ट है। लेकिन मार्क फर्स्ट जो है वो क्या है आपका, फुल्ली ऑटोमेटिक कैलकुलेटिंग मशीन है। इससे पहले कोई भी मशीन ऐसी नहीं आई जो फुल्ली ऑटोमेटिक हो, ठीक है ना, ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर दे किसी भी चीज को, ठीक है। तो फुल्ली ऑटोमेटिक कैलकुलेटिंग मशीन की अगर बात की जाती है तो मार्क फर्स्ट अपना क्या है, फुल्ली ऑटोमेटिक कैलकुलेटिंग मशीन है। इन्वेंशन किसने किया, तो Howard A Aiken of Harvard University of Harvard University in collaboration with IBM, यानी आईबीएम कंपनी और इस यूनिवर्सिटी के कोलैबोरेशन से इस इस मशीन को बनाया गया था। ठीक है, आईबीएम कंपनी और आपकी ये जो यूनिवर्सिटी है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है, इन दोनों के कोलैबोरेशन से किसको बनाया गया है? आपका मार्क फर्स्ट कंप्यूटर को बनाया गया। किसको बनाया गया है? मार्क फर्स्ट कंप्यूटर को बनाया गया है। यूज क्या है इसका? तो देखिए, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिविडेशन, प्लस, माइनस, गुणा और भाग जैसी गणनाएं करने के लिए किसका यूज किया जाता है? मार्क फर्स्ट कंप्यूटर का यूज किया जाता है। और ये फुल्ली ऑटोमेटिक है। इसमें अगर आपने दो चीजों का योग करना है और आपने दो इसको इंस्ट्रक्शन दे दिए तो ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट करके आपको रिजल्ट प्रदान कर देती थी। ठीक है, तो 1944 के अंदर अपन ने ऐसी मशीन बनाई जो क्या करती थी? ऑटोमेटिक कैलकुलेशन करती थी। बात करें नेक्स्ट कंप्यूटर की तो 1946 के अंदर, 1946 के अंदर अपने एक कंप्यूटर बना जिसको कहा जाता है एनिएक कंप्यूटर। ये जो कंप्यूटर है ये हमारा फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। फर्स्ट क्या है? इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। देखो ये जो मार्क फर्स्ट है ये तो क्या था? फुल्ली ऑटोमेटेड कैलकुलेटिंग मशीन था। ठीक है, और एनिएक जो है वो क्या है आपका? फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। क्या है? फर्स्ट फुल्ली इलेक्ट्रॉनिक मशीन। ठीक है, यानी अगर अगर कहा जाए कि पहला इलेक्ट्रॉनिक मशीन कौन सा बना तो एनिएक बना है, जो आपके फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर है। किसका है? फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर है। यहां से हमारा जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पहला क्वेश्चन तो ये आता है कि एनिएक कंप्यूटर का पूरा नाम क्या है? एनिएक कंप्यूटर का पूरा नाम क्या है? तो देखो एनिएक का मतलब होता है electronic numerical integration and calculate sorry calculator, electronic numerical integrator and calculator. ये जो फुल फॉर्म है ये अपने को ध्यान रखना है बहुत ही अच्छी तरीके से, क्योंकि ये काफी बार एग्जाम के अंदर देखा जा चुका है। और यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात कौन सी है ये समझना आप। इसके फुल फॉर्म के अंदर ध्यान क्या रखना है अपने को, लास्ट के अंदर ये जो कैलकुलेटर दे रखा है ना इसका ध्यान रखना है कि अगर आपको ऑप्शन के अंदर पहले ऑप्शन में मान लीजिए कि आपको दे दिया कि electronic numerical integrator and calculator, दूसरे ऑप्शन में आपको दे दिया electronic numerical integrator and computer, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। अपन क्या कर देते हैं, मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो होते हैं वो सी को कंप्यूटर करके आते हैं। ठीक है, जहां पर अगर कैलकुलेटर दे रखा है तो इसका पूरा नाम जो है वो कैलकुलेटर है। ठीक है, सी का जो पूरा नाम होगा वो क्या होगा? कैलकुलेटर होगा। अगर आपको कैलकुलेटर ना दिया हुआ मिले तो वहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको कंप्यूटर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? कंप्यूटर कर सकते हैं। लेकिन इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो क्या है? कैलकुलेटर है। क्या है? कैलकुलेटर है। ठीक है, वर्ल्ड लिस्ट का फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है।
वर्ल्ड लिस्ट के अंदर क्या है ये? फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। Then अगर बात की जाए तो जनरल पर्पज यूज के लिए, जनरल पर्पज यूज के लिए ये पहला कंप्यूटर बना, ठीक है। फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर तो था ही, जनरल पर्पज यानी कि हमारे जो छोटे मोटे काम है उनको करने के लिए जिस कंप्यूटर को बनाया गया वो पहला कंप्यूटर आपका कौन सा है? एनिएक कंप्यूटर है। कौन सा है? एनिएक कंप्यूटर है। इसे फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर, यानी प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर के अंदर अगर देखा जाए तो अपना कौन सा आता है? एनिएक कंप्यूटर आता है। क्लियर है? ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे जो अपने कंप्यूटर है उनकी चर्चा करते हैं कि आगे आपके कौन से कंप्यूटर्स बने हैं। तो यहां पर देखना 1946 की बात कर लेते हैं। किसकी बात करेंगे? 1946 EDVAC, electronic discrete variable automatic computer, ठीक है ना, 1946 में बना। इस, ये भी फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर है। कौन सा है? फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर है। किसके द्वारा बनाया गया है? John Presper Eckert and John William Mauchly के द्वारा इसे बनाया गया है। फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर है, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ये चलता है, ठीक है ना, कैलकुलेशन करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट अगर बात करें तो 1949 के अंदर आपका एडसेक कंप्यूटर बना। कौन सा कंप्यूटर बना? एडसेक कंप्यूटर बना। पूरा नाम ध्यान में रखना अपने को, electronic electric delay storage automatic computer, electric delay storage automatic computer, इसे भी फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? First generation, first generation computer इसे कहा जाता है। नेक्स्ट अपन बात करें तो 1954, कौन सा है? 1954। देखो मैंने आ, जो जनरेशन स्टार्ट की, जो आपका हिस्ट्री स्टार्ट किया, वहीं वहीं पर मैंने आपको बता दिया था कि फर्स्ट जनरेशन जो है वो 1942 से लेकर के 1955 तक है, ठीक है। तो इस बीच में जितने भी कंप्यूटर है उन सबको हम लोग क्या कहेंगे? फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर कहेंगे। अब देखो यहाँ पर 1954 है, तो 4 का मतलब क्या हो गया? 1955 से पहले आ रहा है, तो इसका मतलब हो गया कि ये भी फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर है। कौन सा है? फर्स्ट जनरेशन कौन कंप्यूटर है। इसका नाम है UNIVAC, universal automatic computer, universal automatic computer. ये एक संस्थान द्वारा बनाया गया है जिसका नाम है जीईसी। क्या नाम है? GEC, general electronic corporation, general electric corporation द्वारा इसे बनाया गया था। ये देखो क्या है, वर्ल्ड लिस्ट के अंदर फर्स्ट डिजिटल कंप्यूटर है। कौन सा है वर्ल्ड लिस्ट के अंदर फर्स्ट डिजिटल कंप्यूटर अगर कहा जाता है तो वो किसे कहा जाता है? अपना यूनिवेक को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? यूनिवेक को कहा जाता है। तो ये जो फर्स्ट फर्स्ट वाले हैं ना, इनको सबको अपने को याद, याद रखना है कि कौन सा फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है, कौन सा फर्स्ट डिजिटल कंप्यूटर है, कौन सा फुल्ली ऑटोमेटिक कंप्यूटर है, फर्स्ट फुल्ली ऑटोमेटिक कंप्यूटर, ठीक। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो 1970, 1970 के अंदर हमारा बना माइक्रो प्रोसेसर। बात याद रखना, कौन सा बना? माइक्रो प्रोसेसर बना। और जो पहला माइक्रो प्रोसेसर है वो अपना है इंटेल 4004। याद रखना, फर्स्ट जो आपका माइक्रो प्रोसेसर है वो कौन सा है? First micro processor, first micro processor कौन सा है? इंटेल 4004। आपने कई सारी एग्जाम्स के अंदर इस क्वेश्चन को देखा होगा कि इंटेल 4004 जो है, या फिर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि अब फर्स्ट माइक्रो प्रोसेसर है वो कौन सा है निम्न में से, तो इंटेल 4004। इंटेल का मतलब समझ गए होंगे, कंपनी का नाम है। क्या है? कंपनी का नाम है जो कंप्यूटर हार्डवेयर बनाती है। क्या बनाती है? कंप्यूटर हार्डवेयर कंपोनेंट्स बनाने का काम करती है। तो इंटेल 4004 आपका क्या हो जाएगा? फर्स्ट माइक्रो प्रोसेसर हो जाएगा, ठीक है। World list first micro processor is Intel 4004, ठीक है। इन्वेंटेड बाय, अब आईबीएम कंपनी है, आईबीएम का नाम ही आ रहा है तो किसने? आईबीएम कंपनी द्वारा इसको बनाया गया है। आईबीएम का पूरा नाम मैंने पहले भी बताया था, और इसका पूरा नाम क्या होता है? International business machine, international business machine, business machine, international business machine, ठीक है। अब देखो यहां पर नोट है, नोट जहां पर आ रहे हैं इसका मतलब है कि आपको इसको कंठस्थ याद रखना है। इसको क्या याद रखना है? कंठस्थ याद रखना है। देखिए शक्ति, यहां पर एक नाम दे रखा है शक्ति, और हमसे क्वेश्चन पूछा जाए कि निम्न में से शक्ति क्या है, तो देखो Shakti is the first micro processor of India. Shakti is the first micro processor of India. विश्व के पहले माइक्रो प्रोसेसर की बात की गई तो हमने क्या कहा? इंटेल 4004 जो है वो क्या है? हमारा विश्व का पहला माइक्रो प्रोसेसर है। लेकिन अगर हमसे पूछ लिया जाए कि भारत ने भी तो कुछ बनाया होगा, तो भारत के द्वारा निर्मित पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा है, तो हमें क्या कहना है? शक्ति है। Which is design and developed by, which is यानी कि इसको बनाया गया और डेवलप किया गया किसके द्वारा? The student of IIT, IIT Chennai के स्टूडेंट्स थे, ठीक है ना। It is build with a microchip that is manufactured और क्रिएटेड एट इसरो चंडीगढ़, ठीक है ना। इसे किसमें बनाया गया? एक माइक्रोचिप के अंदर। भाई माइक्रो प्रोसेसर होता है, इसका मतलब समझ रहे हैं ना, माइक्रो प्रोसेसर होता क्या है? एक चिप ही तो होती है। एक क्या होता है? चिप होती है जो मदरबोर्ड के ऊपर लगी हुई रहती है। कंप्यूटर का मुख्य कंपोनेंट, कंप्यूटर का मुख्य कंपोनेंट आपका कौन सा होता है? माइक्रो प्रोसेसर होता है। तो आईआईटी चेन्नई के स्टूडेंट्स थे जिन्होंने एक चिप के ऊपर क्या बनाया? प्रोसेसर बनाया, और उसका नाम क्या रख दिया? शक्ति नाम रख दिया, ठीक है ना। और कहां पर बनाया था? इसरो चंडीगढ़ के अंदर इसको बनाया गया था, ठीक है ना। किसके लिए? मैन्युफैक्चर क्रिएटेड एट, कहां पर बनाया गया था? इसरो चंडीगढ़ में इसको बनाया गया था, ठीक है। तो भारत का पहला जो माइक्रो प्रोसेसर है वो कौन सा हो जाएगा आपका? शक्ति हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट अगर अपन बात करें।
इसके बाद में अपना है, देखिए यहाँ पर भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट एक जो है वो यहाँ पर नाम आता है एच ई सी। कौन सा नाम आता है? H E C. H E C का मतलब होता है Hollerith electronic digital computer, Hollerith electronic digital computer two M, ये एक कंप्यूटर का नाम है H E C two M, ठीक है। ये क्या है? भारत द्वारा स्टेबल किया गया फर्स्ट कंप्यूटर, भारत द्वारा स्टेबल किया गया या फिर मैं कहूं तो खरीदा गया, ठीक है। भारत ने कंप्यूटर खरीदा गया और खरीद करके स्टेबल किया गया पहला जो कंप्यूटर है उसका नाम क्या है? H E C to M, जिसको कहां पर लगाया गया था? सांख्यिकीय डिपार्टमेंट के अंदर इसको लगाया गया था। कहां के? कलकत्ता के। उन्नीस सौ छप्पन में इसको इंस्टॉल किया गया कहां? कलकत्ता के इंडियन स्टेटिस्टिकल इंस्टीट्यूशन के अंदर, यानी भारतीय सांख्यिकी विभाग कलकत्ता के अंदर सबसे पहले खरीद करके जिस कंप्यूटर को लगाया गया था उस कंप्यूटर का नाम क्या है? H E C to M नाम है इसका। क्या नाम है? H E C to M नाम है। क्लियर? इसके बाद में अपन दूसरा पर यहां पर देखें तो देखिए एक आपका कंप्यूटर का नाम आता है जिसका नाम है टू, टी फ्राक, जो टाटा इंस्टीट्यूशन के द्वारा बनाया गया था। हमसे पूछा जा सकता है कि निम्न में से टाटा इंस्टीट्यूशन के द्वारा बनाया गया कंप्यूटर कौन सा है? तो टी फ्राक है। इसमें टी का मतलब हो जाएगा टाटा, आई का मतलब हो गया इंस्टीट्यूट, एफ का मतलब हो गया फॉर ऑफ फंडामेंटल, are का मतलब हो गया रिसर्च और ए का मतलब हो जाएगा ऑटोमेटिक और सी का मतलब हो जाएगा कैलकुलेटर। यानी Tata institute of fundamental research automatic calculator इसका पूरा नाम है, जिसको अपन टी फ्राक के नाम से जानते हैं। और ये जो कंप्यूटर है ये भारत में बना हुआ पहला कंप्यूटर है, यानी भारत में टाटा ग्रुप के द्वारा बनाया गया पहला कंप्यूटर जो है उसे किस नाम से जाना जाता है? उसे टी फ्राक के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? टी फ्राक के नाम से। फिर से सुन लेना, टाटा ग्रुप के द्वारा भारत में बनाया गया कंप्यूटर किस नाम से जाना जाता है? टी फ्राक के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट अगर मैं नोट की बात करूं और सबसे इंपॉर्टेंट अगर मैं कंटेंट की बात करूं, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करूं तो वो ये है, Siddharth was the first computer developed in India, it was installed in main post office, main post office of Bangalore. कब इसको स्टोर किया गया था? सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियासी को इसको स्टोर किया गया था। कब किया गया था? सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियासी को इसको स्टोर किया गया था। भारत द्वारा निर्मित, भारत द्वारा डेवलप किया गया पहला जो आपका कंप्यूटर है उसका नाम क्या है? सबसे पहले तो सिद्धार्थ। अब यहां से क्वेश्चन को रट लेना, एक क्वेश्चन को, क्या कि भारत द्वारा निर्मित प्रथम कंप्यूटर कौन सा है? भारत द्वारा निर्मित प्रथम कंप्यूटर कौन सा है? तो हमें याद रखना है सिद्धार्थ। क्या ध्यान में रखना है? सिद्धार्थ ध्यान में रखना है। इसको कहां रखा गया था? मुख्य पोस्ट ऑफिस कहां? बेंगलोर के अंदर इसको रखा गया था। मुख्य पोस्ट ऑफिस बेंगलोर के अंदर इसको रखा गया था। दो चीजें हो गई देखो, शहर से H E C two M नाम का जो कंप्यूटर है उसको स्टैटिस्टिकल डिपार्टमेंट के अंदर कलकत्ता में रखा गया था, जिसको खरीदा गया था, जिस कंप्यूटर को क्या किया गया था, बाहर से खरीदा गया था। दूसरा है कि भारत द्वारा निर्मित जो पहला कंप्यूटर है वो कौन सा है, वो सिद्धार्थ है, जिसे कहां रखा गया, मुख्य पोस्ट ऑफिस बेंगलोर के अंदर इसको रखा गया था। कहां पर? मुख्य पोस्ट ऑफिस बेंगलोर के अंदर इसको रखा गया था। टाटा ग्रुप के द्वारा बनाया गया कंप्यूटर कौन सा है, तो टी फ्राक टाटा इंस्टीट्यूशन के द्वारा बनाया गया पहला कंप्यूटर है। क्लियर है? तो ये हमारे इंपॉर्टेंट जो अपने जितने भी कंप्यूटर्स आते हैं वो कंप्यूटर्स हैं। हिस्ट्री, ये जो अपना, अ, मैं कहूँ तो हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स के अंदर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपने कंप्यूटर्स हैं उनके बारे में हमने चर्चा की है। अब नेक्स्ट जो आपकी क्लास रहेगी उसके अंदर हम लोग जो जनरेशन है कंप्यूटर की और जो क्लासिफिकेशन है कंप्यूटर के उसके ऊपर चर्चा करेंगे। सिलेबस हमने डिस्क्राइब कर रखा है, उसके अकॉर्डिंग एक एक पॉइंट को अपन क्या करते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे। ठीक है, तो ये जो अपन, अपन ने जितने भी कंप्यूटर्स यहाँ पर देखे हैं इन सभी कंप्यूटर्स को अपने को एकदम से कंठस्थ याद कर लेना है, हमारे दिमाग के अंदर इसको स्टेबल कर लेना है। बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चंस ये हैं। ठीक है, तो ये हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए जिनके अंदर अपने जो मोस्ट मोस्ट अपने कंप्यूटर्स हैं उनके बारे में हमने चर्चा की है। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट जो क्लास है, देखिए ये जो ये जो एक साथ हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं ना, ये सभी कंप्यूटर्स जो हैं वो एक साथ अपने को कहीं नहीं मिलते हैं। ठीक है, अगर अपन बुक्स भी लेकर के अगर पढ़ते हैं ना तो उसके अंदर भी दो चार कंप्यूटर के नाम आ जाएंगे, उसके बाद में अपने इंपॉर्टेंट कंप्यूटर है कोई ना कोई वो छूट जाएगा। हमने मैक्सिमम जो कंप्यूटर्स हैं उनकी यहाँ पर चर्चा की है, कौन कौन से कंप्यूटर्स हैं, किस किस तरीके से इसका उपयोग किया जाता है। और जो कंप्यूटर्स बचे हुए हैं उन सभी कंप्यूटर्स को हम लोग जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के अंदर फुलफिल कर लेंगे, यानी कि जो जन, जो कंप्यूटर बच गए हैं, जो इंपॉर्टेंट कंप्यूटर थे, उनको जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के अंदर हम लोग डालेंगे, जिससे कि जो भी कंप्यूटर है, जितने भी कंप्यूटर्स हैं जो एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, वो सभी कंप्यूटर्स हमारे ऑल ओवर क्लियर रहे। क्लियर है? तो आज की क्लास यहीं पर अपन कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट क्लास अपन आ, कल देखेंगे। तो इस इतने में आ, मेरा आपसे कहना रहेगा कि जितने भी अपन ने यहाँ पर जो चीजें देखी है उन सब के आप क्या करते रहिए, नोट्स बनाते रहिए और पढ़ाई चालू रखिए। Thank you.